रुदीवाइज जो PCB को कॉंत्रोल करता है फिर capacitor को लगाते हैं जो electric charge को इस्टोर कर के ज़रुरत पढ़ने परर रीलीज करता है फिर register को गाते हैं जिस्वे current ज्यादा flow होने पर current को कारण को इसके हैं भिर diode को लगाते हैं जिसे current को एक direction में flow करवाया जाता है फिर 3 LED लगाया जाता है जो charging को indicate करता है फिर switch को लगाते हैं जिसे power bank को on off किया जा सकता है फिर last में charging pin को लगाते हैं उससे पहले यदि आप मैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को जिनुट्राइस कर लें सब्सक्राइस के सब्सक्राइस करें इन्हें अच्छे से फिक्सल लेते हैं